हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, हम हैं इंडिया के number one polytechnic app AS Technic. Join AS Technic app because यहां आपको मिलेगी वीडियो क्वालिटी ऑप्शन, जिससे होगी आपके डेटा की बचत। वीडियो के बगल में होगी उसकी पीडीएफ, तो नोट्स को ढूंढने की झंझट बिल्कुल खत्म। यहां आपको मिलेगी टॉपिक वाइज वीडियो, तो don't fear because AS Technic here. Content आपको मिलेगा हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में। 25 सालों के एक्सपीरियंस के साथ AS TECHNIC आपको देता है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन। यहां आपको मिलती है वन नाइट सीरीज, जिससे आपके एग्जाम की तैयारी होती है बेहतर से कुछ और ज्यादा बेहतर। ऐप पर मिलेगा बुक स्टोर, जहां बुक्स पर मिलेंगे आकर्षक ऑफर और फ्री होम डिलीवरी का वादा। तो अभी के भी ज्वाइन कीजिए AS TECHNIC app. और हां, अधिक जानकारी के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ हमारे कॉन्टैक्ट नंबर 7310111134 पे कॉल करें और AS TECHNIC app ज्वाइन करें। आपके सेमेस्टर की तैयारी हमारी जिम्मेदारी। हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AS Technic make your mind sharp पर। तो जल्दी से जल्दी हमारे साथ सभी स्टूडेंट जुड़ जाइए। भैया सागर अहरवार जी जो है ऐप पर आ गए, चलो भैया स्वागत है आपका। प्रशांत कुमार जी आ चुके हैं, तुषार सिंह जी हमारे साथ ऐप पर जुड़ गए हैं। सभी बच्चों का स्वागत है जो भी बच्चे ऐप पर देख रहे हैं। ठीक है, आप सभी लोग जितनी संख्या में जुड़ रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन इतनी कम संख्या में मतलब मजा नहीं आ रहा। थोड़ा सा और वीडियो को शेयर कर दो और हाँ अपने दोस्तों को भी जो है जल्दी से जल्दी ऐप पर जोड़ो, है ना। जो भी बच्चे यहां वहां भटक रहे हैं वो फर्स्ट सेमेस्टर की तरह सेकंड में भटक ना जाए, इसलिए तुम्हें थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी यार हमारे लिए कि उन सबको भी ऐप पर जो है जोड़ना पड़ेगा आपको। तो सभी बच्चे वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर करते चलें। संजना गौड़, शिवम राजपूत, अजमोल मलिक, ऋतिक कुमार, प्रतीक्षा भारती जी, अर्चना भार्गव, शिवांगी गुप्ता और भी बहुत सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हम ये सारे नाम हम सोच रहे थे कि हम ऐप पे पढ़ेंगे, लेकिन सारे नाम तो हम यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं। काहे भैया ऐप पे नहीं आए अब तक तुम लोग हैं? जल्दी से आओ, देखो यार ऐप पे आओ जल्दी से, है ना। अजमोल, संजना, शिवम, ऋतिक, प्रतीक्षा, आप लोग अब तक ऐप पे नहीं जुड़े। हम तो यही सोच रहे हैं कि जो रेगुलर बच्चा है वो ऐप पे आ जाए, फिर हम यूट्यूब पे क्लास बंद करें अपनी और ऐप पे चलाना स्टार्ट करें। ठीक, तो जल्दी से सभी बच्चे जो है AS TECHNIC app पे जुड़ जाइए। बस कुछ क्लासें और आपकी यूट्यूब पर मिलेंगी, उसके बाद आपकी जो है लाइव जितनी भी क्लासें होंगी वो केवल और केवल AS TECHNIC app पर चलाई जाएंगी। तो सभी बच्चे AS TECHNIC app पर लाइव ज्यादा से ज्यादा संख्या में जुड़िएगा। ठीक है, तो चलिए भैया स्टार्ट करते हैं क्लास को। और सबसे पहले आपको बताना चाहते हैं मां सरस्वती जी को मां सरस्वती जी को प्रणाम करते हुए सबसे पहले आपको बताना चाहते हैं कि AS TECHNIC का जो ऑफर 24 फरवरी वाला आप ये देख रहे हो, ये जो ऑफर जो है बढ़ गया है और 29 फरवरी तक ये ऑफर आपका क्या है हो चुका है। तो सभी लोग अभी के अभी जाइए और तुरंत AS TECHNIC ऐप ज्वाइन कीजिए और अपनी तैयारी में चार चांद लगाइए। क्लियर? और देखो अकेले जुड़ने में आपको उतना फायदा नहीं होगा जितना फायदा आप अपने साथ के ग्रुप के दोस्तों के साथ अगर आप जुड़ेंगे तो ज्यादा फायदा होगा। क्यों? क्योंकि वहां पे आपको कुछ एक्स्ट्रा ऑफर भी मिलेगा। हो सकता है जो भी प्राइस है कोर्स का उससे आपको कुछ 100-200 रुपए कम में मिल जाए आपको कोर्स, है ना, तो ये फायदा आपका होगा। क्लियर? तो सभी बच्चे बिल्कुल जल्दी से जल्दी AS TECHNIC ऐप ज्वाइन कर लीजिए और इस संख्या को जो लाइव व्यूअर्स हमारे जुड़े हुए हैं इस संख्या को कंटिन्यूअसली जो है वो क्या करते चलिए, बढ़ाते चलिए। ठीक है, ऋतिक कुमार जी बोल रहे हैं सर मैं कोर्स परचेस कर लिया हूं, तो आप ऐप पे देखें फिर वीडियो, हमें यार है ना पता तो चलिए तुम जुड़ गए, ऐप पे देखो जल्दी से। जो <laughs> अर्चना भार्गव जी क्या लिख रहे हो आप हैं। चलो आइए बात करते हैं क्वेश्चन की जो मैंने आपको क्वेश्चन होमवर्क में दिए थे। ठीक है, आज हमारे रेजिस्टेंस के न्यूमेरिकल की जो है क्लास है, कल क्लास नहीं हो पाई थी बट आज की क्लास में हम लोग ये सारे क्वेश्चन जल्दी से करने वाले हैं। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या आया था बच्चे, आप लोगों ने कमेंट किया था। ठीक है, पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है, तीनों रेजिस्टेंस आपके पैरेलल में जुड़े हुए हैं तो one upon two plus one upon five plus one upon seven, तीनों को ऐड कर दो भैया, एलसीएम कितना आएगा, सेवन फाइव टू जा टेन सेवेंटी आएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका थर्टी फाइव प्लस फाइव से जाएगा कितने बार, फोर्टीन टाइम, सेवन से जाएगा टेन टाइम, तो ये हो जाएगा भैया पांच चार नौ का जीरो, तीन एक चार और एक पांच। ठीक है, पांच चार नौ का नौ, जीरो कैसे आ गया है, उनसठ बटे सत्तर। ठीक है, तो ये आ गया आपका वन अपॉन आर की वैल्यू। तो यहां से आर की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी सेवेंटी अपॉन फिफ्टी नाइन। ठीक है, डिवाइड कर दो तो वन टाइम जाएगा आपका फिफ्टी नाइन बन जा फिफ्टी नाइन, पॉइंट लगाया जीरो, नाइन और वन टेन, सेवन में से सिक्स जाएगा one, eleven point zero, fifty nine two जा कितना हो जाएगा, दो नम अठारह दो पंच टू टाइम। ठीक है, वन हंड्रेड एट हो जाएगा, टू बचेगा, पॉइंट लगा है जीरो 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 फाइव आपका थ्री टाइम जाएगा, तो आपका लगभग कितने ओम आ गया, one point two zero three ohm आपका क्या आ जाएगा, इसका बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा। बहुत शानदार जवाब। ठीक है, सभी बच्चे बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं। प्रतीक्षा भारती जी हमारे साथ ऐप पर जुड़ चुकी हैं, प्रियंका गौतम जी ऐप पर आ गई हैं, स्वागत है आपका बेटा। और भी जो बच्चे अब तक AS TECHNIC YouTube चैनल पे देख रहे हैं वीडियो, ये सभी बच्चे हमें, ठीक है, ये सभी बच्चे हमें कहां देखने चाहिए, AS TECHNIC ऐप पर देखने चाहिए, क्योंकि आपको बता दें बेटा कि ये जितनी भी मेरी इलेक्ट्रिकल की पूरी क्लासेस आएंगी, ये सारी क्लासेस यूट्यूब पर नहीं आएंगी। कुछ क्लासें आपकी जो चल रही हैं अभी, ये क्लासेस यूट्यूब पर रहेंगी। उसके बाद सेम टाइमिंग के अकॉर्डिंग पूरी क्लासेस आपकी AS TECHNIC ऐप पर चलाई जाएंगी। तो सभी बच्चे AS TECHNIC ऐप ज्वाइन करें और अकेले मत करें, अपने साथ में अपने कॉलेज के सभी दोस्तों के साथ क्लास को ज्वाइन करें और मस्त तरीके से अपनी पढ़ाई स्टार्ट करें। ठीक है, चलिए बात करते हैं दूसरे की। तो यहां पे अगर मैं आपसे कहूं टोटल रेजिस्टेंस कितना आ रहा है, तो हमें साफ साफ दिख रहा है कि दो ओम और पांच ओम किसमें जुड़े हुए हैं, सीरीज में जुड़े हुए हैं। आप ऐसे मत देखो कि ये पैरेलल है, नहीं बेटा, करंट नहीं बट रही है ना, तो सीरीज में है, तो दोनों को ऐड कर देंगे, टू प्लस फाइव बराबर आपका सेवन ओम हो जाएगा। ठीक है, ये आपका टोटल रेजिस्टेंस सात ओम हो जाएगा। इसकी बात करेंगे तो यहां पे दो, पांच और सात तीनों रेजिस्टेंस आपके सीरीज में जुड़े हुए हैं, तो R equal to two plus का फाइव प्लस का seven equal to seven plus seven is equal to fourteen ohm आपका क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो ये तीनों क्वेश्चन हम लोगों ने बड़े प्यार से सॉल्व कर लिए। फोर्टीन आएगा ना, सात पांच बारह और दो चौदह, दो ट्वेल्व कैसे आ रहा है, हैं? कुछ भी नहीं बेटा, आंसर सही दो। ठीक, चलिए बहुत शानदार आंसर देख रहे हैं सभी बच्चे, और ज्यादा वीडियो को शेयर करते चलो। और आपको बताना चाहते हैं कि आपकी आठ बजे काय की क्लास चलती है, फिजिक्स की क्लास चलती है, तो सभी बच्चे फिजिक्स की क्लास में बेहतरीन तरीके से जुड़िएगा, क्योंकि फिजिक्स की क्लास में आज आपको जो है साउंड के जो कैरेक्टरिस्टिक चल रहे थे उसके आगे आपका टॉपिक बढ़ रहा है, तो आप सभी लोग जो है शाम की क्लास में ज्यादा से ज्यादा संख्या में जुड़िएगा और वीडियो को शेयर करते चलें, एक एक बच्चे को जल्दी से बुला लें। ठीक है, आइए क्वेश्चन करते हैं नेक्स्ट, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है आपके सामने। ठीक है, आप देख रहे होंगे कि यहां पे मैंने क्या किए हुए हैं, कुछ रेजिस्टेंस है जो मैंने क्या किए हुए हैं, सीरीज में और पैरेलल में कनेक्ट किए हैं। ठीक है, इस पूरे में ए और बी के बीच में टोटल कितना रेजिस्टेंस होगा ये आपको बताना है, जबकि यहां पर, ठीक है, यहां पर जितने भी रेजिस्टेंस लगे हैं सारे के सारे रेजिस्टेंस जो हैं वो आपके कितने के हैं, दस दस ओम के हैं। क्लियर बात? हाँ क्लियर। डीजे बज रहा है, लिखने में प्रॉब्लम हो रही है भैया, हमारे यहां नहीं बज रहा लेकिन डीजे। ठीक है, दस प्रतिरोध लगे हुए हैं, R one, R two, R three, R four, R five, R six, R seven, R eight, R eight, R nine, R ten, ये सारे रेजिस्टेंस, हर एक रेजिस्टेंस दस दस ओम का है। तो इस पूरे में टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा बताइए। तो देखो बेटा, इसका हम इक्विवेलेंट सर्किट बना लेते हैं। ये जो आपका सर्किट है इसमें तो केवल एक रेजिस्टेंस लगा है दस ओम का केवल, ठीक है, इसमें दस और दस के दो रेजिस्टेंस लगे, तो क्या ये दोनों सीरीज में है? बिल्कुल है। तो ये दोनों अगर सीरीज में है तो दस और दस मिलकर के ये कितना हो जाएगा आपका बीस ओम। यहां पे दस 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 ये तीनों किसमें आ जाएंगे बेटा, सीरीज में। तो यहां टोटल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा आपका, यहां टोटल रेजिस्टेंस आपका हो जाएगा कितना, दस दस बीस और दस तीस। और यहां चौथी लाइन में अगर आप देखें तो चार रेजिस्टेंस सीरीज में जुड़े हुए हैं, तो यहां टोटल रेजिस्टेंस जो आपका आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, वो आपका टोटल आ जाएगा चालीस ओम। ठीक है, और इन चारों को हमने क्या कर दिया भैया जी, इस टाइप से कनेक्ट कर दिया।
ठीक है, इस टाइप से हमने इन सबको क्या कर दिया बेटा जी, कनेक्ट कर दिया। तो यहाँ पे ए और बी पॉइंट के बीच में आपका टोटल रेजिस्टेंस कितना आएगा ये आपको बेटा क्या करना है, बताना है मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, तो हमने यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है बेटा, क्या दिख रहा है हमें साफ साफ, हमें साफ साफ दिख रहा है ये दोनों पैरेलल में है और ये दोनों भी पैरेलल में है। तो हमने इन दोनों का अगर पैरेलल है तो इन दोनों का पैरेलल का एक कॉम्बिनेशन बना दिया। ठीक है, एक कॉम्बिनेशन इनका बना दिया दोनों को मिला के। तो जब दो रेजिस्टेंस पैरेलल में होते हैं तो दोनों का मल्टीप्लाई अपॉन दोनों का योग, यही होता है भैया फॉर्मूला। तो 20 धाम की कितना हो जाएगा 200, 200 बटा 30, जीरो से जीरो कट गया, ये हो गया आपका 20 बटा 3। सेम ये दोनों भी किसमें है, पैरेलल में, तो इन दोनों को भी मिला के एक बना दो। ठीक, 30 और 40 दोनों किसमें है, पैरेलल में, तो क्या हो जाएगा 30 into forty upon thirty plus forty, तो हो जाएगा 1200 अपॉन चार और तीन सात, सत्तर, जीरो से जीरो कट गया, कितना आएगा सात एक कम सात, पांच बचा सत्ते उनचास, एक बचा दशमलव एक, सत्रह दशमलव एक। और ये दोनों किसमें आ गए अब, अब ये दोनों फिर से पैरेलल में आ गए, है ना, ये दोनों फिर से किसमें आ गए आपके पैरेलल में। तो अब इन दोनों का पैरेलल निकाल लो आप, है ना, इन दोनों का पैरेलल निकाल दो। तो जल्दी से क्या करें, वीडियो को शेयर करें। कल की क्या आज की करेंगे हम तो, चलिए ठीक। तो जैसा कि आपको बताया हुआ है कि सारी क्लासेस आपकी जो हैं अभी यूट्यूब पर मैंने आप लोगों को काफी कुछ क्लासें दे दी हैं, डेमो मैंने आपको दे दिया, आप लोगों ने अच्छे से चीजें समझ ली कि कैसे क्लासें चल रही हैं और कैसे आपकी क्लासें पढ़ाई जाएंगी। ठीक है, कल से आपकी ये जो क्लास होगी basic electrical की और basic electrical engineering की या बी डबल ई की, बी ट्रिपल ई की, general_engineering की, बी एम डबल ई की, बी ट्रिपल ई की और आपकी डबल ई फर्स्ट की या फिर आपकी, अ, एफ ओ ट्रिपल ई की, ये सारी क्लास, मतलब ये जो सवा सात बजे वाली ये क्लास है, ये क्लास कल से केवल और केवल AS TECHNIC APP पर चलेगी। क्लियर? कल से ये क्लास कितने बजे? ठीक समय पे, यही जो टाइम है उसी टाइम पर मैं AS TECHNIC APP पर यह क्लास जो है कल से चलाऊंगा। तो जो भी बच्चे अब तक ऐप पे नहीं जुड़े हैं तुरंत जुड़ जाना, नहीं तो नुकसान आपका होगा बेटा। ठीक है, तो तुरंत जाकर के ऐप अभी ज्वाइन कर लें। इसका फाइनल आंसर क्या आएगा? तो इसका फाइनल आंसर आएगा आपका twenty upon three multiply by one twenty upon seven upon twenty upon three plus one twenty upon seven. ठीक है, इसको आप सॉल्व करके टोटल रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हैं। इजी, समझ में आ गया सबको? चलिए आदित्य आर्या जी जुड़ गए हैं, बोल रहे हैं लो लेट हो गया बेटा, लेट नहीं होना है ना, टाइम से जुड़ना है अपनी क्लासों में। क्लियर? चलिए, सो ये आपका आंसर बहुत बेहतरीन तरीके से हम लोगों ने सॉल्व किया, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, ठीक है। तो आप सभी से कहना चाहते हैं ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है, आप तुरंत जाइए अभी के अभी एएस टेक्निक ऐप से जुड़िए, कॉल कीजिए हमारे नंबर 7310111134 या फिर 7860111134। अगर आपके पास वन टाइम पेमेंट है, आप वन टाइम में भी पेमेंट करके अपना कोर्स से जुड़े और तैयारी को बिल्कुल बेहतरीन तरीके से क्या करें, स्टार्ट कर दें। ओके, तो सभी बच्चे तुरंत एएस टेक्निक ऐप पे मूव हो जाइए, क्योंकि कल से जो क्लास आपकी होगी वो केवल और केवल कहां चलेगी, एएस टेक्निक ऐप पर चलेगी। ठीक, सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, देखो जरा ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा आपके सामने। क्या कह रहा है क्वेश्चन, चेक। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि R1, R2, R3, R4, R5, R6, R7, R8, R9, R10, ये 10 रेजिस्टेंस जुड़े हुए हैं और ये जितने भी रेजिस्टेंस आपके हैं, इन सारे रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है बेटा वो कितनी है बेटा जी, ये सारे रेजिस्टेंस की वैल्यू आपकी 20-20 ओम है। कितने कितने बेटा जी, 20-20 ओम की ये वैल्यू है, ठीक है। 20-20 ओम के हमने क्या किए हुए हैं, ये सारे रेजिस्टेंस लगाए हुए हैं, ठीक है। तो इनका फाइनल टोटल रेजिस्टेंस कितना आएगा ये आपको क्या करना है बेटा, बताना है। क्लियर, समझ गए? तो देखो भैया ध्यान से, ए पॉइंट आपका ये रहा, बी पॉइंट आपका ये रहा, 20-20 ओम के सारे रेजिस्टेंस हैं। तो हमने यहां पे इसके इक्विवेलेंट सर्किट बनाया, तो देखना ध्यान से, ये तो आपका 20 ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये 20 ओम का रेजिस्टेंस है, ठीक है। ये दोनों 20-20 ओम के पैरेलल में जुड़े, तो इसका टोटल रेजिस्टेंस क्या होगा, 20 मल्टीप्लाई बाय 20 अपॉन 20 प्लस 20, तो हो जाएगा दो दूनी 400 बटे दो और दो चार, जीरो से जीरो कट गया, कितना बचा आपका, 10 ओम बचा, ठीक है। तो इसका टोटल रेजिस्टेंस कितना आ गया आपका, इसका टोटल रेजिस्टेंस आपका आ गया 10 ओम, ठीक है। अब आपको ये देखो तीनों, ये तीनों फिर से किसमें जुड़े हैं, सीरीज में, तो one upon twenty, one upon twenty plus one upon twenty plus one upon twenty, add किया तो आया three upon twenty. Three upon twenty का मतलब आर इक्वल टू आ जाएगा आपका ट्वेंटी अपॉन थ्री। तो यहां पे तीसरा रेजिस्टेंस जो आपका आ गया है वो कितना आ गया है, ट्वेंटी अपॉन थ्री का, ठीक है। इसके बाद चौथा रेजिस्टेंस अगर कहें तो देखो ये दोनों आपके ट्वेंटी ट्वेंटी के हैं ना, तो ट्वेंटी ट्वेंटी के मिलके कितना बन रहा है आपका टेन, तो ये दोनों मिलके टेन बन गए, ये दोनों मिलके टेन बन गए, सेम ये दोनों मिलकर के भी क्या बन गए, टेन, और ये टेन और टेन फिर किसमें है, पैरेलल में, तो इसमें टोटल जो आएगा वो आएगा टेन इंटू टेन अपॉन ट्वेंटी, मतलब हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी, सॉल्व किया तो कितना आ गया फाइव ओम। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा 5 ओम और ये आपका बी पॉइंट। क्लियर। अब ये चारों किसमें है, सीरीज में है। अगर ये चारों सीरीज में है तो हमने 20 और 10 30 और 5 35, 35 प्लस 20 अपॉन 3 ऐड किया तो 105 प्लस 20 बटा 3 मतलब 125 बटे 3 मतलब तीचों के बारह, तीन एक अब तीन, तीछंग अठारह, तीछंग अठारह, इकतालीस दशमलव छह छह ओम जो है वो आपका क्या आ गया, टोटल रेजिस्टेंस आ गया। क्लियर, समझे? तो ये क्वेश्चन आपका क्या है बेटा जी, ये क्वेश्चन आपका जो है वो आपका है किससे, 20 ओम का यूज करके मैंने आपको बताया कैसे ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो हमने क्या किया, ये तो 20 ओम का है, ये दोनों पैरेलल में है तो आया 10 ओम, ये तीनों पैरेलल में आया 20 बटे तीन ओम, ये तीनों पैरेलल में है तो आया आपका 5 ओम। क्लियर। और फिर इन तीनों को हमने क्या कर दिया, सीरीज में कनेक्ट कर दिया, ऐड कर दिया, फाइनल आंसर 125 बटा तीन। वीडियो को शेयर करते चले, अभी भी बहुत कम बच्चे जुड़े हुए हैं, ठीक है। जिन जिन तक वीडियो आप पहुंचा सकते हैं हर एक बच्चे तक वीडियो पहुंचा दीजिए। हमें एक चीज समझ में नहीं आ रही है कि अगर ऐसी क्लासें आपको दी जा रही हैं जो आपको टेक्निकल सब्जेक्ट कट्टी नहीं पढ़ा रहे, ठीक है, लोग बागों को समझ में नहीं आ रहा कि भैया उनके साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, है ना, उनके साथ क्या किया जा रहा है, खिलवाड़ किया जा रहा है, ये आप समझ लीजिए ध्यान से, ठीक। तो ऐसे लोगों को भटकने से बचाने का काम तुम्हें करना है। हर एक बच्चे को आप बताएं कि AS TECHNIC APP से जुड़ें, वहां पर सारे सब्जेक्ट की लाइव क्लास आ रही है, चाहे वो अप्लाइड मैकेनिक्स की लाइव क्लास हो, बीएमसीई की क्लास हो, बीएमसीई में मैकेनिकल पार्ट या सिविल पार्ट की क्लास हो, या BMEE में मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल पार्ट की क्लास हो, general_engineering में सिविल और मैकेनिकल पार्ट की क्लास हो, ठीक है। हिमांशी जी ने 120 ओम ले लिया, कोई बात नहीं बेटा, ठीक है, तुमने जो लिया है उसके अकॉर्डिंग आप सॉल्व कर लो, ठीक है। पहले 120 ही था, मैंने उसको सही करके 20 कर दिया था, ठीक। चलिए, तो आई होप कि आपको ये चीज आ गई होगी बहुत शानदार तरीके से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इन क्वेश्चंस में, ठीक है। आगे देखते हैं भैया जी अगला क्वेश्चन क्या है आपका। तो आपको जुड़ने के लिए करना क्या है बेटा, केवल एक काम करना है, हमारा जो नंबर है 7310111134, इस नंबर पे, या 7860111134, इन दोनों नंबर पे आपको कॉल करना है। कॉल करके AS TECHNIC APP से जुड़ना है, क्योंकि आपको बता दें कल से ये जो क्लास आपकी होगी वो केवल और केवल AS TECHNIC APP पे चलेगी, ठीक है। तो आप लोगों को टेक्निकल सब्जेक्ट की जो क्लासेस हैं वो अब यूट्यूब पर प्रोवाइड नहीं होंगी, वो सारी टेक्निकल क्लासें आपको AS TECHNIC APP पर प्रोवाइड होंगी। क्लियर। तो अगर आपको टेक्निकल सब्जेक्ट लाइव पढ़ने हैं तो आप AS TECHNIC APP से जुड़िए। हमने आपको बता दिया कि AS TECHNIC APP पर आपका लाइव क्लासेस भी चलेगा, प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपको मिलेगा। तो एक साथ दो दो चीजें आपको प्रोवाइड की जा रही है, तो आप तुरंत AS TECHNIC APP ज्वाइन कीजिए। अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये है, देखो क्या कह रहे हैं, आर वन रेजिस्टेंस 10 ओम का है, आर टू रेजिस्टेंस जो है वो आपका कितने का है, आर टू रेजिस्टेंस आपका 2 ओम का है, आर थ्री रेजिस्टेंस 3 ओम का है, आर फोर रेजिस्टेंस 17 ओम का है, आर फाइव रेजिस्टेंस आपका 20 ओम का है, आर सिक्स रेजिस्टेंस भी 20 ओम का है, आर सेवन रेजिस्टेंस 7 ओम का है।
आठ ओम का है और R ten R eight resistance आपका टेन ओम का है, ठीक है। तो ए से बी तक टोटल कितना रेजिस्टेंस होगा ये आपको बेटा क्या करना है, बताना है। जल्दी से बोलो बेटा कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है, और आंसर क्या आएगा जल्दी से बताते चलिएगा, ठीक। सभी बच्चे जो है ध्यान से सुनो, आप सर्किट को छोटा करते जाया करो, आपका आंसर बड़े अच्छे से आएगा, ठीक है। जैसे देखो ए पॉइंट आपका है, ठीक, ए पॉइंट में आपका आर वन लगा हुआ है, कितने का लगा हुआ है, ये दस का लगा हुआ है, ये तो सीरीज में ही रहने वाला है। अब आप यहां पे चेक करें जरा, तो यहां पे आपको ऊपर तो एक ही रेजिस्टेंस लगा हुआ है टोटल, ठीक है, वो कितने का है, बीस ओम का है, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। इसके बाद नीचे अगर आप देखें तो ये रेजिस्टेंस आपका दो ओम का लगा हुआ है, और ये और ये दोनों आपके क्या है, ये दोनों सीरीज में और इसके साथ ये पैरेलल में। तो देखो जरा इन दोनों को ऐड करेंगे तो सत्रह प्लस तीन कितना हो जाएगा आपका, बीस ओम। बीस और बीस ओम आपके पैरेलल में है, तो यहां टोटल रेजिस्टेंस आएगा twenty multiply by twenty upon twenty plus twenty, मतलब बीस गुणे बीस बटे बीस धन बीस। क्यों? क्योंकि आपको मैंने बताया था कि जब दो रेजिस्टेंस आपके पैरेलल में डायरेक्ट कनेक्ट होते हैं इस तरीके से, तो आप क्या करते हो, दोनों रेजिस्टेंस का मल्टीप्लाई और अपॉन में दोनों रेजिस्टेंस का सम कर देते हैं, ठीक है। तो बीस बीस हम कितना हो जाएगा, चार सौ, चार सौ बटे बीस, चार सौ बटे चालीस, तो सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा आपका, दस ओम आ जाएगा। तो इतने पूरे की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, दस ओम। तो दो, दो के साथ दस और दस के साथ ये कितने का जुड़ा हुआ है, आठ का जुड़ा हुआ है। क्लियर बात, ये हो गया। और इधर आपका एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है कितने का भैया जी, दस का। क्लियर, ये आपका बी पॉइंट। अब देखो भैया इतने का सॉल्व करना है हमें, ठीक है। इतने का सॉल्व जब हमने किया तो देखना ध्यान से, ए रेजिस्टेंस यहां पे आपका दस का लगा हुआ है, इस पूरे का रेजिस्टेंस निकाला तो दस, बारह और आठ बीस, बीस और बीस फिर से किसमें है, पैरेलल में, और जब बीस बीस पैरेलल में होता है तो कितना हो जाता है, दस। तो इस पूरे का जो रेजिस्टेंस है वो कितना आ जाएगा आपका, इस पूरे का रेजिस्टेंस आपका आ जाएगा फिर से दस ओम, ठीक है। और एक रेजिस्टेंस दस ओम का और जुड़ा हुआ है, ये आपका बी पार्ट, ठीक है। तो दस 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 तीन सीरीज में लगे हुए हैं, तो ए बी के बीच कुल प्रतिरोध कितना हो जाएगा, ए और बी के बीच कुल प्रतिरोध जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा बेटा दस प्लस दस प्लस दस बराबर आपका टोटल तीस, ठीक। तो टोटल रेजिस्टेंस आपका कितने का आ गया मेरे प्यारे बच्चों, तीस ओम का आपका टोटल रेजिस्टेंस आ गया। बोलो आया कि नहीं सबको, ठीक। कितने का आंसर आया, हिमांशी गौतम जी का आंसर, हिमांशी चौधरी जी का आंसर बिल्कुल गलत आया हुआ है, ठीक है। शिवांगी गुप्ता का आंसर सही है, निशा कश्यप का आंसर सही है, ऋतिक कुमार का भी आंसर सही है, नंदन कुमार का भी आंसर सही है, ठीक। तो स, और सागर अहरवाल ने भी बिल्कुल सही आंसर दिया हुआ है हमारे साथ। तो सभी बच्चे जो है बेहतरीन आंसर दे रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से अपने आंसर देते चलें और AS TECHNIC APP पर अब तक जो भी बच्चे नहीं जुड़े हैं उन सबको वीडियो शेयर कर दें और उन्हें बता दें कि AS TECHNIC APP पर आप लोग जुड़ जाइए, ठीक है। निशा कश्यप हो गई या जो भी बच्चे यहाँ पे लाइव देख रहे हैं, जितने भी बच्चे लाइव देख रहे हैं, ये सारे बच्चे कल मुझे ऐप पर लाइव देखें। क्यों? क्योंकि आपकी कल से जो क्लासें हैं टेक्निकल सब्जेक्ट की, वो सारी क्लास आपकी कहां चलेंगी, AS TECHNIC APP पर चलेंगी, ठीक है। तो सभी बच्चे AS TECHNIC APP तुरंत ज्वाइन कर लें आज ही के आज, क्लियर। चलिए, तो यहां पर जो है सुनील वाल्मीकि जी को जो है ब्लॉक कर दिया जाए, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं भैया जी क्या है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है बेटा आपका, है ना, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन में अगर मैं आपसे कहूं कि P तथा Q के बीच टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा, यह आपको बताना है, ठीक है, क्लियर। तो P तथा Q के बीच में टोटल रेजिस्टेंस कितना है यह आपको बताना है, एक क्वेश्चन। और दूसरा क्वेश्चन आपको बताना है इसमें P तथा R के बीच टोटल रेजिस्टेंस, R के बीच टोटल रेजिस्टेंस, ठीक। ये आपको दो क्वेश्चन आपको बताने हैं, एक P और Q के बीच में टोटल रेजिस्टेंस और दूसरा आपको P और R के बीच में टोटल रेजिस्टेंस बताना है, समझे क्या? तो देखो ध्यान से, सबसे पहला क्वेश्चन कर रहे हैं हम लोग P तथा Q के बीच रेजिस्टेंस, ठीक है। तो P तथा Q के बीच अगर हम देखें तो ये रहा आपका P और ये रहा आपका Q, इसके बीच में अगर आप देखें तो हमें केवल ये तीन रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं, यस और नो। P और Q के बीच में अगर आप चेक कर पा रहे हो तो P और Q के बीच में हमें केवल एक, दो और तीन रेजिस्टेंस दिख रहे हैं, है ना। तो यहां पे जो टोटल रेजिस्टेंस आपका होगा वो तीनों किसमें दिए गए हैं, सीरीज में। तो टोटल रेजिस्टेंस R1 plus R2 plus R3, सारे के सारे रेजिस्टेंस कितने कितने ओम के हैं, 10-10 के हैं। तो टोटल रेजिस्टेंस आपका हो जाएगा 10 प्लस 10 प्लस 10 बराबर टोटल रेजिस्टेंस आपका कितना हो जाएगा, 30 ओम हो जाएगा। कितना हो जाएगा बेटा जी, ये आपका टोटल रेजिस्टेंस आपका 30 ओम हो जाएगा। बोलिए आई बात समझ में कि नहीं आई? सबको आई? बहुत शानदार बात, ठीक है। तो ये प्रश्न आपका बहुत अच्छे से सॉल्व हो गया। अब बात कह रहा था वो P तथा R के बीच में, ठीक है, क्या कह रहा था वो, P तथा R के बीच में टोटल रेजिस्टेंस, P तथा R के बीच। तो चेक करो जरा ध्यान से, P और R के बीच में जो हमें चीजें दिख रही हैं वो क्या दिख रही है, ये रहा आपका P पॉइंट, ये रहा R पॉइंट, ठीक है। तो P और R के बीच में जो हमें चीजें दिख रही हैं वो कुछ इस तरीके से दिख रही हैं, ठीक है। P और R के बीच में जो चीजें दिख रही हैं वो हमें कुछ इस तरीके से दिख रही हैं, ना तो इसका इससे कुछ लेना ना इसका इससे कुछ लेना है, ठीक। केवल हमें इतनी चीज दिख रही है P और R के बीच में, ठीक है। तो हम इसको थोड़ा अच्छे से बना लेते हैं। ये आपका P पॉइंट है, यहां एक रेजिस्टेंस दिखा, यहां गए दो बट गए, ठीक है, दो बट गए। ये दोनों किसमें आ जाएंगे, देखो सीरीज में आ जाएंगे, ये दोनों किसमें आ जाएंगे, सीरीज में। तो यहां पे दो रेजिस्टेंस आपके सीरीज में कनेक्ट हो गए और सेम नीचे वाले भी दो किसमें आ जाएंगे आपके सीरीज में, तो नीचे वाले दो भी आपके सीरीज में कनेक्ट हो गए, ठीक है। और इसके साथ ये वाला रेजिस्टेंस आपका इस तरीके से सीरीज में और ये आपका आर। समझ गए क्या? ठीक, ये बात कितनों को समझ में आ गई ये बताओ जल्दी से।
फिर से देख लो ध्यान से, क्या है बेटा, एक दो तीन चार पांच छह, ये छह रेजिस्टेंस आपके सीरीज में कनेक्ट हैं, ठीक है। तो R one, R two, R three ये सारे इस तरीके से हैं। इन दोनों का हमें पी और आर के बीच में कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो हम इनका सॉल्व करेंगे। ये दोनों किसमें है, सीरीज में, और ये दोनों भी किसमें है, सीरीज में। लगाओ भैया, सारे दस दस ओम के रेजिस्टेंस है, सारे दस दस ओम के रेजिस्टेंस हैं। तो पी और आर के बीच में टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा, आइए कैलकुलेट कर लेते हैं। तो देखो भैया जी, दस, बीस और बीस, जब बीस बीस दो पैरेलल में होते हैं तो इनका टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा, देखो जरा, ये दस का, और जब बीस और बीस दो पैरेलल में होंगे तो इनका टोटल रेजिस्टेंस कितना आ जाता है, दस ओम, और एक और दस ओम, ठीक है। तो ये आपका हो गया दस दस दस, तो टोटल रेजिस्टेंस आपका हो जाएगा दस प्लस दस प्लस दस बराबर आपका हो जाएगा तीस ओम। तो यहां पे भी रेजिस्टेंस कितना हो गया, तीस ओम। आपको मैं बता दूं, ये जो सर्किट होते हैं ये आपके स्टेबल सर्किट कहलाते हैं, ठीक है। इनमें आप किन्हीं भी दो पॉइंट के बीच में रेजिस्टेंस निकालोगे तो आपका टोटल कितना आएगा, तीस ओम ही आएगा, ठीक है, समझे। मतलब सारे पॉइंट के बीच में टोटल रेजिस्टेंस आपका इक्वल रहेगा, आप चाहे कहीं भी किसी भी पॉइंट के बीच में निकाल लें, समझे। तो thirty ohm is the right answer होगा। प्रतीक्षा पाल जी का आंसर बिल्कुल सही था, प्रतीक्षा भारती जी का आंसर बिल्कुल सही था, ऋतिक कुमार ने भी बिल्कुल सटीक आंसर दिया हुआ है, ठीक है। प्रशांत कुमार का आंसर सही है। यहाँ पे तुषार जी ने आंसर गलत दिया है, अस्सी ओम दे रहे थे, अस्सी कैसे आएगा मैं समझ में नहीं आया, ठीक, क्लियर बात। तो आप सभी को बता दें, भारी मांग पर आप सभी के लिए यहां पर जो ऑफर है उस ऑफर को इंक्रीज किया गया है। तो सभी बच्चे इस इंक्रीज ऑफर का यूज करके अपने एस टेक्निक ऐप से जुड़ें। कल से आपकी जो ये क्लास चल रही है टेक्निकल सब्जेक्ट की, ये एस टेक्निक ऐप पर चलाई जाएगी, लाइव चलेगी, इस बात का ध्यान रखना। आपको मैंने बता दिया कि एस टेक्निक पर जो भी क्लासें आपकी चल रही हैं वो रिकॉर्डेड तो मिल ही रही हैं, प्लस आपको लाइव भी मिल रही हैं। ऐसा केवल एस टेक्निक पर ही मिलेगा और किसी के पास ऐसी चीज नहीं मिलेगी, ठीक है हिमांशी चौधरी जी, है ना, समझे। तो जो भी बच्चे ऐप पर जुड़े हुए हैं वो कल से ऐप पर ही क्लास लेंगे और यूट्यूब पर क्लास कल से क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। तो मैं चाहूंगा कि जितने बच्चे अभी हमारे साथ यूट्यूब पर क्लास देख रहे हैं वो सारे बच्चों को मैं कल ऐप पर देखना चाहता हूं। तो सभी बच्चे ऐप पर हमारे साथ जरूर जुड़ जाएं। अभी के अभी कॉल लगाएं हमारे नंबर seven three one zero double one double one three four और seven eight six zero double one double one three four पर, ठीक। चलिए बात करते हैं इस क्वेश्चन की। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन? कह रहा है हमारे पास एक सर्किट है, इसमें जितने भी रेजिस्टेंस लगे हुए हैं सारे के सारे दो दो ओम के रेजिस्टेंस हैं, तो इसका टोटल रेजिस्टेंस क्या होगा? बहुत सिंपल बेटा, देखो जी, ये दो ओम का है, ये दो ओम का है, ये दो ओम का, ये दो ओम का, ये दो ओम का, दो ओम का, दो ओम का।
ठीक, टोटल रेजिस्टेंस निकालना है यार, सिंपल। देखो इन दो पॉइंट के बीच में ही निकलेगा टोटल रेजिस्टेंस, ये दोनों किसमें, पैरेलल में, तो इन दोनों का टोटल रेजिस्टेंस देख लो जल्दी से, two multiply by two upon two plus का टू, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, कैंसिल इक्वल टू वन, तो ये दोनों मिलके कितना हो गया वन, वन इसके साथ पैरेलल में आ गया। तो देखो जरा ध्यान से, सर्किट कुछ आपका ऐसा बन गया, ठीक, ऊपर गया, यहां से दो लोग बट गए, यहां पे ये टोटल वन बन गया, ये आपका कितना है टू है, ठीक है, टू है ना, यस, तो ये आपका क्या है, ये आपका टू ओम है। यहां पे अगर हम चले तो ये भी आपका कितना है टू ओम है, ये भी आपका कितना है टू ओम है, ठीक है, और इसके साथ यहां पे चले तो ये टू और ये टू मिलके कितना हो जाएगा, ये टोटल फोर हो जाएगा, तो ये फोर हो गया, ठीक है, कुछ इस तरीके से बनेगा सर्किट, हाँ या ना। ये वन का है, ये टू का है, ये टू का है, ये टू का है, ये फोर का है, टू और टू मिलके कितना हो जाएगा ये फोर, टू और वन मिलके कितना हो जाएगा ये थ्री। तो इसका जो इक्विवेलेंट सर्किट बनेगा वो क्या बनेगा, देखो कुछ इस तरीके से बनेगा, पॉजिटिव निगेटिव, यहां पे आपका दो बटे हुए हैं, ये आपका चार का और ये आपका तीन का, और इसके साथ में ये चार का, ठीक, कुछ ऐसे तीन चार चार, चार और तीन पैरेलल में, पैरेलल में है तो इनका योग हो जाएगा चार मल्टीप्लाई बाय तीन बटे चार प्लस तीन, इन दोनों का टोटल ये, और इसके साथ में ये सीरीज में तो प्लस में आपका चार, तो हो जाएगा आपका ट्वेल्व अपॉन सेवन प्लस का फोर बराबर कितना हो जाएगा सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस और बारह हो जाएगा आपका तीस, तीस बटा सात मतलब थर्टी अपॉन सेवन ओम आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल थर्टी नहीं सॉरी यार फोर्टी आना चाहिए, अट्ठाईस दो तीस और चार, हाँ चालीस, चालीस बटे सात ओम आपका क्या हो जाएगा, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। कितनों का आया, बहुत शानदार प्रियंका गौतम, प्रियंका गौतम ने आंसर बिल्कुल सटीक दिया है, बहुत बढ़िया बेटा जी, ठीक है। और हिमांशी चौधरी जी आपने आंसर लिख के गलत कर दिया, कैसे, ठीक है, तो आपका आंसर कितना आने वाला है बेटा, बहुत प्यारा आंसर आएगा आपका forty upon seven, not thirty बेटा। Ajmal please check your answer, answer आएगा फोर्टी अपॉन सेवन, क्लियर ना। चलिए शिवांगी गौतम का आंसर फोर्टी नाइन कैसे आ रहा है बेटा, टाइपिंग मिस्टेक फिर से। नंदन कुमार थर्टी नहीं बेटा, फोर्टी अपॉन सेवन आएगा, चेक करो आप सही से, forty upon seven is the right answer होगा इस प्रश्न का बेटा जी, ठीक। तो सभी बच्चे वीडियो को शेयर करते चलें, एक एक बच्चे तक वीडियो पहुंचा दें, ऐसी क्लासें आपको कहीं नहीं मिलेंगी, ना कोई आपको टेक्निकल सब्जेक्ट लाइव पढ़ाएगा। तो ये टेक्निक ऐप पर लोगों के ऐप पर लोग बच्चे जुड़ गए और बच्चे जुड़ने के बाद हमें फोन कर रहे हैं सर उनके यहाँ टेक्निकल तो पढ़ा ही नहीं जा रहा एक भी सब्जेक्ट, अब क्या करें हम। हमने कहा जब गए थे तब पूछ के गए थे काम से, जब हमसे पूछ के गए नहीं तो अब हमसे पूछ के आके बोल काहे रहे हो।
है ना। हाँ, तो आप ऐसी जगह जुड़े जो आपको टेक्निकल चीजें पढ़ाएं, जो समझाएं, जो बताएं कि कैसा पेपर आना है, क्या-क्या चीजें आएंगी, सब कुछ यहाँ पे लाइव आपको पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। लोग बाग हम तो चलो आपको रिकॉर्डेड प्लस लाइव दोनों लेक्चर दे रहे हैं, लोग बाग तो रिकॉर्डेड प्रोवाइड नहीं कर पा रहे, लाइव की तो दूर तक छोड़ दो कि उनके यहाँ लाइव तो चलेगा ही नहीं जिंदगी में, ठीक। टेक्निकल सब्जेक्ट कोई लाइव नहीं पढ़ाएगा आपको, क्लियर। तो ये आपका यहाँ पे हो चुका है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर लेते हैं भैया जी। अगला प्रश्न तुम्हारे सामने कुछ इस प्रकार से रहा, कह रहा है ए पॉइंट ये है, बी पॉइंट ये है, ठीक है। इसमें 15, 10, 4 और 6 ओम के रेजिस्टेंस जुड़े हुए हैं। टोटल रेजिस्टेंस आपको बताना है कितना होगा, जल्दी से बताएं बेटा जी, टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा ये आपको बताना है इसमें। तो देखो यार, इस सर्किट को देख करके आप लोग कंफ्यूज जरूर हो गए होंगे कि कैसे करें ये क्वेश्चन सर। ए और बी के बीच में तो केवल हमें ये दो दिख रहे हैं, ये दो भी दिख रहे हैं, ठीक है, और ए और बी के बीच में और तो हमें कुछ नहीं दिख रहा, तो सर कैसे करें इस प्रश्न को सॉल्व हम, है ना। सी और डी के बीच में पूछा नहीं है हमसे, ए और बी के बीच में पूछा है। तो ए और बी के बीच में देखो, एक तो आपका ये सर्किट बन रहा है और ए और बी के बीच में एक आपका क्या बन रहा है, देखो ये सर्किट बन रहा है, ठीक है। तो इसका टोटल रेजिस्टेंस प्लस इसका टोटल रेजिस्टेंस ऐड कर दो, टोटल रेजिस्टेंस आ गया ए और बी के बीच में, बोलो हाँ कि ना, ठीक, बिल्कुल। लेकिन ऐसा नहीं होगा, है ना। हाँ, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो ऐसा कतई नहीं होने वाला है, ठीक। ये आप बिल्कुल थोड़ा सा गलत सोच रहे हैं। देखो क्या होगा, हमने इस ए को उठाया और इस तरफ मोड़ दिया, कोई दिक्कत, वायर ही तो है, उठाया और इस तरफ मोड़ दिया ऐसे, ठीक। और इस बी को उठाया और इस तरफ मोड़ दिया, तो बी को उठाया और इस तरफ मोड़ दिया, ये आपका बन गया बी पॉइंट, ये बन गया आपका ए पॉइंट, ठीक है। और इस पॉइंट से दो लोग चले गए थे ऐसे, ठीक है। और सेम इस पॉइंट से क्या हुआ था बेटा देखो, ठीक है, ये दो पॉइंट चले गए थे आपके इस तरीके से, इस पॉइंट से, ठीक है। ये पॉइंट था आपका, यहां पे आपके दो रेजिस्टेंस लग गए थे इस तरीके से, देखो ये दो रेजिस्टेंस लग गए थे, एक था आपका 10 का, एक था आपका 15 का, ठीक है। इसके साथ यहां पे आपका एक रेजिस्टेंस था और ये पॉइंट आपका बी था, और इससे एक सीधी लाइन अटैच थी, केवल एक सीधी लाइन अटैच थी, यहां एक रेजिस्टेंस लगा था और यहां पर भी एक रेजिस्टेंस लगा था। तो क्या अगर हम इसको थोड़ा सा और खींचेंगे तो ये कुछ ऐसा नहीं बन जाएगा, कैसा, देखो डायमंड शेप ले लेगा ये पूरा सर्किट। ये पूरा सर्किट जो होगा, इस पूरे सर्किट को हम कन्वर्ट करेंगे कुछ इस तरीके से, ए पॉइंट, ठीक, और यहां से बी पॉइंट और ऐसे, और यहां पर आपका टोटल रेजिस्टेंस कनेक्ट होगा, यहां पर आपका टोटल रेजिस्टेंस, यहां पर आपका टोटल रेजिस्टेंस, यहां पर आपका टोटल रेजिस्टेंस। ये कितने का था, 15 का, ये कितने का, 6 का, ये कितने का, 4 का, ये कितने का, 10 का। ये दोनों किसमें है, सीरीज में, ये दोनों किसमें है, सीरीज में, ये दोनों एक दूसरे के साथ किसमें, पैरेलल में, खत्म बात, ठीक, समझे ना।
चलिए बहुत शानदार, ठीक। तो ध्यान से देखेंगे, दस और चार चौदह, कितना हो जाएगा यहाँ पे टोटल? टोटल रेजिस्टेंस चौदह ओम, पंद्रह और छह कितना? इक्कीस। तो हमने देख लिया ए पॉइंट और बी पॉइंट, ए पॉइंट और बी पॉइंट, इनके बीच में टोटल रेजिस्टेंस एक लगा हुआ है इक्कीस का और एक लगा हुआ है आपका चौदह का, ठीक है। दो रेजिस्टेंस पैरेलल में कनेक्ट है, टोटल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? दोनों का मल्टीप्लाई अपॉन दोनों का सम, ठीक है। तो कर दो भैया जी, इक्कीस मल्टीप्लाई बाय चौदह बटे चार और एक पांच, दो एक तीन, सात तिया इक्कीस, सात पना पैंतीस, चौदह तिया बयालीस, बयालीस बटे पांच मतलब पचहत्तर चालीस, पांच चौकी आठ दशमलव चार ओम, ये आपका टोटल रेजिस्टेंस होगा, ठीक, समझे ना। तो ये क्वेश्चन आपका बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। हमें इसमें क्या करना था, इन दोनों सर्किट को उठा करके ऐसे कर लेना था। जैसे हमने इन दोनों वायर को उठा करके ऐसे किया तो ये आपका क्या बन गया, एक चौमुखी प्रतिमा ऐसा लेकर के खड़ा हो गया। बहुत शानदार क्वेश्चन, समझे क्या हिमांशी जी? अगर आपको जाना है तो इतना पॉपुलैरिटी करके काहे जा रहे हैं आप, हैं कि मैं जा रही हूं, मैं जाना है तो चुपचाप से चले जाओ, कि तुम्हें संग में दो चार लोगों को जाना है लेके चले जाओ भैया, उन्हें भी बोल दो कि तुम भी चलो, हैं जल्दी से। तो ये बेहतरीन क्वेश्चन था आपका। देखो क्या है, ये वाला जो ए पॉइंट है, हमने इस ए पॉइंट को उठाया, क्या किया हमने इस ए पॉइंट को ऐसे उठाया, ये जो ए पॉइंट था हमने इस ए पॉइंट पे एक लाइन बनाए दे रहे हैं हम, देखो तुम्हें ये ए पॉइंट था आपका ऐसे, हमने क्या किया, हमने इस ए पॉइंट को उठाया, उठा के इधर ले गए, बोलो ले जा सकते ना, कोई दिक्कत, ऐसे, ठीक। सेम हमारा जो ये बी पॉइंट था, क्या था, बी पॉइंट, देखना ध्यान से, ये आपका बी पॉइंट था, यहां से बी पॉइंट था, हमने इस बी पॉइंट को भी उठाया और ऐसे ले गए अपने, इस बी पॉइंट को उठाया और ऐसे ले गए बाहर की तरफ, ठीक। तो ये बी पॉइंट हो गया आपका, ये ए पॉइंट हो गया। अब देख लो ध्यान से, ए और बी के बीच में क्या हो गया आपका, ये दोनों पैरेलल सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, एक दूसरे के साथ पैरेलल में, वही तो सॉल्व कर दिया। क्लियर बात, बहुत शानदार भाई साहब, आंसर बिल्कुल गजब दिए हो आप लोग। अगला प्रश्न देखते हैं भैया जी क्या कह रहा है आपसे। अगला प्रश्न बहुत बढ़िया प्रश्न होगा, धाकड़ तरीके से देखें जरा ध्यान से ये वाला क्वेश्चन। ए दिया गया है, बी दिया गया है, ए और बी के बीच में आपको टोटल रेजिस्टेंस बताना है कितना होगा, ठीक। ए और बी के बीच में आपको टोटल रेजिस्टेंस बताना है कितना होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है आपका, देखो ध्यान से। यहां पे मैंने आपको बताया हुआ था कि जब ऐसा क्वेश्चन आए, जब सीढ़ी नुमा आकृति देखे तो आप पीछे से सॉल्व करना स्टार्ट किया करो। ये दोनों सौ सौ ओम के दो किस्में दिए गए पैरेलल में, तो इन दोनों को पहले सॉल्व करो और एक आंसर निकालो। सौ मल्टीप्लाई बाय सौ अपॉन में दो सौ।
100 मल्टीप्लाई बाय 100 अपॉन में 100 प्लस 100, तो ये हो जाएगा आपका 100 मल्टीप्लाई बाय 100 अपॉन 200। 100 से 200 जाएगा 2 टाइम, 2 से 100 जाएगा 50 टाइम। तो ये दोनों मिलके कितने के बन गए भैया, ये दोनों मिलके बन गए आपके 50 ओम के, ये दोनों पॉइंट, ठीक है। तो इन दोनों को हटा करके मैं यहाँ पे एक लगा सकता हूं क्या? बिल्कुल, देखो ध्यान से, ये आपका ए पॉइंट था, इधर पे देखो क्या हो गया, ये एक बन गया आपका, कितने का, 50 का। उसके साथ में यहां पे आपका एक लगा हुआ है ये 100 का, ठीक है। और उसके साथ में ये आपका क्या लगा हुआ है ऐसे यहाँ पे 100 का, ठीक है। और ये आपका यहाँ पे भी क्या लगा हुआ है 100 ओम का। और इधर पे ए पॉइंट है और इधर पे आपका बी पॉइंट है, ऐसा ही है, ठीक। तो देखना ध्यान से, अब 50 100, तो देखो 100 और 50 किसमें होगा, ये सीरीज में, और ये आपका 100 ओम और ये भी आपका 100 ओम। तो देखो 100 और 50 किसमें होगा, सीरीज में, तो ये सीरीज में होकर के टोटल कितने बन गए, 150। ये दोनों मिलकर के कितना बन गया, 150। 150 के साथ में ये किसमें है, 100 सीरीज में नहीं है, पैरेलल में। ये भी किसमें है, 100 पैरेलल में। इधर पे आपका ए पॉइंट है, इधर पे आपका बी पॉइंट है, ये तीनों किसमें है, पैरेलल में। तो one upon fifty plus one upon hundred plus one upon hundred, कितना एलसीएम आएगा टोटल, एलसीएम आएगा 300। 2 टाइम 3 टाइम 3 टाइम, एट अपॉन थ्री हंड्रेड। तो टोटल रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा आपका, 300 अपॉन एट। सॉल्व करो, एट टू जा एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, छह बचे, आठ सते छप्पन, चार आठ पंचालीस, thirty seven point five ohm is the right answer. ठीक है, राहुल कुमार जी आपको बताना चाहते हैं AS TECHNIC पर ये जो क्लासें होती हैं ये ठीक सात बजकर पंद्रह मिनट से स्टार्ट होती है। मैथ की क्लास मॉर्निंग में 8:15 पे स्टार्ट होती है, तो सभी बच्चे उन्हीं क्लासों के अकॉर्डिंग अपनी क्लास से लाइव जुड़े। ठीक, तो ये बेहतरीन क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। ठीक है, ए और बी के बीच में टोटल रेजिस्टेंस आपको फाइंड करना था, हम लोगों ने बड़े इत्मीनान से निकाला। तो हम लोग रेजिस्टेंस तक की सारी बातें अपनी खत्म कर चुके हैं। अभी हम लोगों ने हीट वगैरह नहीं पढ़ा हुआ है, तो अब कल हम लोग रेजिस्टेंस में थोड़ा आगे से बढ़ेंगे, थोड़ी सी बातें आगे करेंगे कि रेजिस्टेंस को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से होते हैं, रेजिस्टेंस को कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं, रेजिस्टेंस टेम्परेचर पे कैसे डिपेंड करता है, ठीक है, टेम्परेचर कोफिशिएंट कैसे निकाला जाता है, ये सारी चीजें जो है हम लोगों को आगे अब पढ़नी है। अब तक आपने वो पढ़ा था जो आपने पहले पढ़ रखा है, 10th क्लास में, 12th क्लास में आपको मिला होगा। अब आगे आप वो पढ़ेंगे जो आपने अभी तक नहीं पढ़ा है। ठीक है, रेजिस्टेंस की डिपेंडेंसी आपने नहीं पढ़ी है, वो सारी चीजें आप लोग अभी पढ़ेंगे हमसे। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से सॉल्व हो चुका है। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जो भी बच्चे अब तक ऐप पर नहीं जुड़े हैं तुरंत जाकर के हमारा AS TECHNIC app ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, AS TECHNIC app से जुड़ने के लिए आपको करना कुछ नहीं है। क्या हो गया इसको, चल ही नहीं रहा, चलो चल रहा। ठीक, तो AS TECHNIC app से जुड़ने के लिए आपको करना क्या है।
क्या है यार, चल ही नहीं रहा कुछ, भगवान ही जाने क्या है। चलिए तब तक आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। भैया यार अच्छे से चल लो, हैं काहे लाइव क्लास में तुम ऐसी बातें कर रहे हैं हमसे। ठीक है, तो ये वाला जो क्वेश्चन आपको बता दें क्या कि जो भी बच्चे अब तक हमारे AS TECHNIC ऐप से नहीं जुड़े हैं, तुरंत जाकर के AS TECHNIC ऐप से ज्वाइन होइए। ईएमआई ऑप्शन भी आपके लिए अवेलेबल करा दिया गया है, तो आप लोग जो है ईएमआई ऑप्शन से भी जुड़ के AS TECHNIC पर मस्त तरीके से अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। पूरा सिलेबस आपको कंप्लीट ऑलरेडी मिल रहा है, प्लस लाइव क्लासें भी आपको मिल रही हैं, तो आप AS TECHNIC से जुड़ करके अपनी तैयारी को बेहतर नहीं बेहतरीन कर सकते हैं। ठीक है, तो जाइए और तुरंत AS TECHNIC ऐप ज्वाइन कीजिए और अपनी तैयारी बेहतर कीजिए। चलिए ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में टोटल रेजिस्टेंस कितना है बताइए। बहुत सिंपल क्वेश्चन, देखो ये दोनों आपको किसमें दिख रहे हैं, पैरेलल में, तो इन दोनों का टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा चेक कर लो जल्दी से। Six multiply by three upon six plus का थ्री, तो सिक्स थ्री जाए एटीन, एटीन अपॉन नाइन मतलब टोटल हो जाएगा दो। ठीक, तो इन दोनों को मिलकर कितना बना देना है हमें, दो ओम बना देना है। तो अब देखो क्वेश्चन क्या बन गया, क्वेश्चन बन गया आपका, देखो ये चार ओम का, ये एक ओम का, यहां पे आपके ये चार ओम के बाद ये आपका एक ओम, एक ओम के बाद ये आपका बन गया पांच ओम, ठीक है, पांच के बाद बीच में यहां पे दो ओम, एक और दो ओम बन गया, ठीक है, और ये आपका है टोटल आठ ओम और ये आपके दोनों पॉइंट। अब चेक करो फिर से सीढ़ी नुमा आकृति बनी हुई है, तो सीढ़ी नुमा आकृति के लिए ये दोनों किसमें आ जाएंगे आपके सीरीज में, और ये दोनों भी किसमें है आपके सीरीज में। तो चेक करो जरा, वन फाइव टू टू, ठीक है, तो ये दोनों किसमें है सीरीज में, तो इनका टोटल हो जाएगा सिक्स। ये दोनों किसमें है सीरीज में, तो इनका टोटल कितना हो जाएगा आपका फोर। तो हमने देख लिया भैया ये फोर है, ये एट है, तो सीरीज नुमा आकृति कुछ इस तरीके से बन जाएगी कि ये आपका कितना बन जाएगा टोटल, ये आपका टोटल फोर बन जाएगा, ये टोटल आपका सिक्स बन जाएगा, और यहाँ पे आपका टोटल एक आठ ओम का बन जाएगा, ये चार ओम का। अब ये दोनों किसमें है बेटा, पैरेलल में, तो जब ये दोनों पैरेलल में है तो क्या हो जाएगा, four multiply by six upon four plus का सिक्स, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फोर अपॉन टेन, मतलब आपका टू पॉइंट फोर, इन दोनों का टू पॉइंट फोर। तो यहां से आंसर आपका आ जाएगा फोर ओम, इसके साथ में ये बन गया आपका टू पॉइंट फोर ओम, ये आठ ओम और ये आपका ए पॉइंट, ये बी पॉइंट, ये फोर था, ये टू पॉइंट फोर आया, ये आठ आया, तीनों किसमें सीरीज में। अगर तीनों सीरीज में तो फोर प्लस का two point eight, two point four plus का एट, आठ चार बारह, बारह और दो चौदह, चौदह दशमलव चार ओम आपका क्या आ जाएगा टोटल रेजिस्टेंस।
कितना आएगा आपका? 14.4 ohm is the right answer होगा इस क्वेश्चन का। क्लियर ना? ठीक, तो आपका आंसर क्या होगा? 14.4 ओम इस क्वेश्चन का आपका बहुत बढ़िया तरीके से हमने आंसर निकाला। ये दोनों किसमें होंगे? ये दोनों होंगे आपके सीरीज में, ठीक है। ये दोनों पहले किसमें होंगे? ये दोनों पैरेलल में, तो टोटल कितना आएगा? 2 ओम। फिर ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, फिर ये दोनों किसमें? ये दोनों पैरेलल में, फिर इसके साथ ये तीनों किसमें? ये तीनों आपके सीरीज में। डन, कोई प्रॉब्लम नहीं ना? चलिए बहुत बढ़िया। तो अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है वो कुछ इस तरीके से रहा। इस सर्किट में फ्लो होने वाली करंट आपको बतानी है, ठीक है। इस सर्किट में फ्लो होने वाली करंट की वैल्यू आपको बतानी है। ये क्वेश्चन आपके लिए क्या है? होमवर्क में है। देखते हैं कितने बच्चे इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर देंगे। तो सभी बच्चे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके इसका आंसर निकालेंगे कितनी करंट आई है और टोटल रेजिस्टेंस कितना है, फ्लो होने वाली करंट और आपको टोटल रेजिस्टेंस कितना आया है, ये दोनों चीजें क्या करनी है इस क्वेश्चन में आपको बतानी है। टोटल रेजिस्टेंस कितना आया है मतलब कुल प्रतिरोध कितना है और इस परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा का मान कितना है वो आपको बताना है। इसके जस्ट बाद आपकी जो है फिजिक्स की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, तो तुरंत जाइए AS TECHNIC APP पर और आप और यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के लिए फिजिक्स की क्लास चल रही है, तो सभी बच्चे फिजिक्स की क्लास से लाइव तुरंत जुड़ जाइए, ठीक है। और आपको बताना चाहते हैं जो भी बच्चे अब तक AS TECHNIC APP से नहीं जुड़े हैं, ऐप से जुड़ने के लिए आप तुरंत कॉल कीजिए हमारे नंबर पर। 29 फरवरी तक लॉन्चिंग ऑफर चल रहा है, तो आप इस लॉन्चिंग ऑफर का लाभ उठा करके अपने कोर्स में एनरोल होइए और अपनी तैयारी को बेहतरीन कीजिए, ठीक है। सो थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय Bharat. Hello my dear students, हम हैं इंडिया के नंबर।